हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 34 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी डीप नेक पर। अगर आप इस डिज़ाइन को अपने ब्लाउज़ के लिए बनाते हैं तो आप डीप नेक के हिसाब से अपने साइज़ के अकॉर्डिंग मेजरमेंट लीजिएगा। तो जितना हमें चौड़ाई में यहाँ पर देखिए फैब्रिक को फैब्रिक की ज़रूरत है उतना हम यहाँ पर कपड़े को फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर कपड़े को फोल्ड कर दिया है। अब नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लेना है और इसके बाद टोटल लंबाई लेनी है। तो जितनी भी लेंथ आपको तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके टोटल लेंथ आप लीजिएगा। टोटल लंबाई मैंने रखी है साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। ऊपर से शोल्डर का नाप रखेंगे पाँच इंच पे और आर्म होल लेने हैं साढ़े पाँच इंच। शोल्डर लिए हैं फाइव इंच, आर्म होल लिए हैं फाइव पॉइंट फाइव इंच। इस तरीके से शोल्डर और आर्म होल की मार्किंग करेंगे। अब देखिए चेस्ट का चौथा भाग लेना है। चेस्ट का चौथा भाग होगा साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। कमर का मेजरमेंट लेना है, कमर अट्ठाईस इंच है, उसका चौथा भाग लेंगे यहाँ पर हम सात इंच, एक इंच बैक पार्ट की प्लेट्स के लिए और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मैंने मार्जिन। इसके बाद आर्म होल का शेप देंगे सवा एक इंच पर बैक पार्ट के लिए। तो मैंने यहाँ पर मार्किंग पूरी कर ली है। इसके बाद हमने बैक पार्ट को कट कर लेना है। मार्किंग के साथ साथ हम बैक पार्ट को कट कर लेंगे। अब देखिए लेना है गले का मेजरमेंट। तो गले की चौड़ाई रख रही हूँ इसमें मैं सवा दो इंच की, 2.25 इंच मैंने रखी है, आप दो इंच भी ले सकते हैं। गले की लंबाई आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। मैंने रखी है साढ़े नौ इंच, nine point five inch neck की लेंथ रखी है और गले की चौड़ाई मैंने ऊपर से भी ढाई इंच ली है और नीचे से भी ढाई इंच पर मार्क किया है। दोनों मार्किंग को इस तरह से मिला देना है और गला हमारा स्क्वायर में ही रहेगा। तो मैंने यहाँ पर जैसा ड्रॉ किया है इसे वैसे ही हमें कट कर लेना है। गले की कटिंग कर लेने के बाद इसे मेन फैब्रिक पर रखकर कट करेंगे। मेन कपड़े पर कटिंग कर लेने के बाद देखिए कटिंग मेरी पूरी हो गई है। अब हम करेंगे इसका स्टिचिंग। नीचे की तरफ मेन फैब्रिक को सीधा करके रखना है और ऊपर से रखना है अस्तर के कपड़े को। दोनों तरफ से बराबर करते हुए हमें पिन के साथ इसे अटैच कर लेना है और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर देखिए गले में मैंने पेपर पेस्टिंग का यूज़ नहीं किया है। अगर आप लगाना चाहें तो अपने हिसाब से आप लगा सकते हैं। दोनों तरफ सिलाई लगाने के बाद गले के ऊपर बीच में से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देना है। छोटे-छोटे कट हमें पूरे गले पर लगा लेने हैं जिससे कि गला हमारा अच्छे से फोल्ड हो जाए। अब देखिए एक सिलाई हमें अस्तर के कपड़े को इस तरफ करते हुए अस्तर वाले पार्ट पर लगा लेनी है।
अच्छे से अस्तर के ऊपर सिलाई लगा लेने के बाद अब हमें इसे पलट करके सीधा कर लेना है। तो चारों तरफ से अच्छे से फिनिशिंग के साथ इसे सीधा कर लेंगे और यहाँ पर देखिए हमें सिलाई लगा देनी है। एक पैर का मार्जिन लेते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाएंगे। इसके बाद हमें बाहर की तरफ सिलाई लगानी है। कपड़े को हाथों से फिनिशिंग करते जाना है और बाहर की तरफ से अच्छे से सिलाई लगाते जाना है। ये देखिए, सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। अब हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। तो बाहर की तरफ देखिए जितना भी कपड़ा है इसे निकाल देंगे कट करके। कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर लेने के बाद हमें सेंटर से कपड़े को फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर देखिए चार इंच की लेंथ में प्लेट्स लगा देनी है। दोनों ही तरफ अच्छे से प्लेट्स अटैच कर देंगे और नीचे की तरफ कमर पट्टी लगानी है। तो नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हमने पट्टी को अटैच कर देना है। अब देखिए एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा देनी है। इसके बाद हमने पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक सिलाई ऊपर से फिनिशिंग के साथ लगा देनी है। तो इस तरह से देखिए मेरा बैक पार्ट बन करके तैयार हो गया है। अब हमने इसका डिज़ाइन बनाना है। तो डिज़ाइन बनाने के लिए आपको एक छोटा सा पेपर पेस्टिंग का पीस लेना होगा। इस पीस को इसके ऊपर रख लेंगे और अच्छे से यहाँ पर मार्किंग कर देंगे। ये देखिए नीचे से और ऊपर से बराबर मार्क कर लेना है और ये डिज़ाइन में नीचे की तरफ कमर पट्टी लगाने के बाद ही अटैच कर रही हूँ। तो इस तरह से मार्किंग कर लेने के बाद हमने एक्स्ट्रा जो पेपर पेस्टिंग है इसे कट कर देंगे और इस डिज़ाइन के शेप में इसे कट करना है आपको। ये देखिए नीचे वाला जो नेक है इसके ऊपर ये बिल्कुल बराबर आ जाना चाहिए। इसके बाद आपको कॉन्ट्रास्ट कपड़ा लेना है, जिस भी कलर का आप डिज़ाइन बनाना चाहते हैं उस कलर में फैब्रिक के ऊपर इसे अटैच कर लेना है। तो मैं यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे अटैच कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो प्रेस करके चिपका सकते हैं इसे कपड़े के ऊपर। अब देखिए एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। चारों तरफ से आपको थोड़ा कपड़ा छोड़ते हुए इसे कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से कपड़े को फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे।
तो देखिए मैंने यहाँ पर ये पैटर्न फोल्ड करके तैयार कर लिया है। अब इसे हमें नेक के ऊपर अटैच करना है। उससे पहले इसके ऊपर लेस अटैच करनी है। तो आप अपनी पसंद से कोई सा भी पतला लेस यहाँ पर लगा सकते हैं। ये देखिए, एक एक इंच के गैप में या आधे आधे इंच के गैप में आप यहाँ पर लेस को अटैच करते जाएं इस तरह से। पूरा नीचे तक हमें अटैच कर लेना है। लेस लगाकर इस पैटर्न को मैंने तैयार कर लिया है। साइड से एक्स्ट्रा लेस के पार्ट को कट कर देना है और इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, इसे अटैच करना है ब्लाउज़ के ऊपर। तो यहाँ पर हम इसे रख लेंगे दोनों तरफ से बराबर करते हुए। अब हमने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे अटैच कर लेना है। दोनों तरफ से सिलाई लगा देनी है बराबर से। ये देखिए सिलाई लगाकर मैंने इसे बराबर कर दिया है। अच्छे से सेट करने के बाद इसके ऊपर हमें लेस अटैच करनी है। तो बाहर की तरफ लगाने के लिए मैंने दूसरी लेस ली है। मैंने यहाँ पर रेड और गोल्डन के कॉम्बिनेशन में लेस लिया है। लेस को देखिए इस तरह से हम यहाँ पर अटैच करेंगे। गले के शेप के अकॉर्डिंग हमें लेस को घुमाते हुए लगाना है और जहाँ पर भी आप लेस को घुमा रहे हैं वहाँ पर आपको एक छोटी सी प्लेट्स बना देनी है, जिससे कि गले का शेप अच्छे से दिखे। ऐसे ही हमें दूसरी तरफ से लेस को अटैच कर लेना है। ये देखिए मैंने यहाँ पर लेस को अटैच कर दिया है। लेस के ऊपर आप डबल सिलाई ज़रूर लगाएं, दोनों तरफ अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे अटैच कर दिया है। अब इसके ऊपर बनाने के लिए मैं यहाँ पर लटकन तैयार कर रही हूँ। तीन इंच की लंबाई चौड़ाई में हमें कपड़े के दो पीस लेने हैं यहाँ पर और इसे ट्रायंगल शेप में एक के ऊपर एक फोल्ड करके रख लेना है। जो भी कलर आप ऊपर की तरफ रखना चाहते हैं उस कलर को ऊपर की तरफ रखते हुए सिलाई लगा देनी है। फिर इसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड करते हुए डोरी के साथ अटैच कर लेना है।
सिलाई लगाकर अच्छे से पक्का कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर लटकन बना ली है। अब इसे ब्लाउज़ के ऊपर अटैच करना है। तो देखिए ऊपर से दो से ढाई इंच का गैप रखते हुए आप इसे यहाँ पर अटैच कर लें। सिलाई लगाकर अच्छे से इसे पक्का कर लेना है। और इसी के साथ देखिए मेरा आज का ये नेक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।